हे गाइस, कैसे हैं? आई होप हमेशा की तरह अच्छे ही होंगे। तो आज का जो टॉपिक है वो है how to join Zoom meeting. तो टॉपिक शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो ये जो टॉपिक है, तो चलते हैं आज के वीडियो पे। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही अच्छा है, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि अभी जो लॉकडाउन चल रहा है, अभी जो कोई भी प्रोफेशन का एम्प्लॉय हो वो अभी क्या करते हैं, जूम में उनका मीटिंग घर पे बैठे बैठे करते हैं, ठीक है। तो जूम में मीटिंग करने से पहले तो जूम का कुछ सेटिंग है वो भी आपको पता होना चाहिए। इसके लिए वीडियो जो है एंड तक ज़रूर देखिए। मैं आपको बहुत ही इजी तरीके बताऊंगा कैसे आपको जूम के मीटिंग ज्वाइन करना है, ठीक है। तो चलते हैं जूम के मीटिंग को ज्वाइन करने से पहले। तो इसके लिए पहले आपको क्या करना है, जूम को आपको इंस्टॉल करना है। उसके लिए चलते हैं आपके फ़ोन पर। फ़ोन पे आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर पे आपको टाइप करना है जूम। इसका जो स्पेलिंग है Z double O M, Zoom type करके आपको सर्च करना सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, zoom cloud meeting. तो इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने तो ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा हुआ है, इसलिए अभी ओपन आ रहा है। तो उसके लिए इंस्टॉल एक बार हो जाने के बाद आपको जो भी होस्ट है, आपको जिन्होंने मतलब मीटिंग का आईडी भेजे हुए हैं, ठीक है, तो वहाँ पे आपको क्लिक करना है। मेरा जो होस्ट है उन्होंने मुझे व्हाट्सएप पे मीटिंग आईडी भेजे हैं, तो चलते हैं व्हाट्सएप पे। तो उनका जो आईडी है उन्होंने मुझे भेजे हैं, यहाँ पे उनका आईडी आप देख सकते हैं। ये जो लिंक है ब्लू वाला, इसको आपको क्लिक करना है। ऐसे ही आपको क्लिक करें। क्लिक करने से आपका जो पेज है वो सीधा ओपन हो जाएगा जूम पे। जूम पे ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे आएगा waiting for the host to start this meeting. जो होस्ट है वो जब स्टार्ट करेंगे, ठीक है, तो आप वो यहाँ पे आपको एडमिट करेंगे। ये तो एक तरीका मैंने बता दिया। अभी दूसरा तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, इसको पहले क्लोज कर लेते हैं। दूसरा जो तरीका है, ठीक है, वो आपको बता दे रहा हूँ। पहले आपको क्या करना है, अगर आपको डायरेक्ट जूम में ज्वाइन करना है, ठीक है, उनका जो मीटिंग आईडी आपको, मीटिंग जो आईडी है ये टेन डिजिट का होता है। इनका जो मीटिंग आईडी मैंने यहाँ पे चेक कर दे रहा हूँ। मीटिंग आईडी आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको zoom meeting में चले जाना है। चलने के बाद आपको यहाँ पे ज्वाइन मीटिंग कर देना है। ज्वाइन मीटिंग में जब भी आप क्लिक करेंगे, ठीक है, वहाँ पे उनका आईडी आपको पेस्ट कर लेना है। पेस्ट करने से आपका आईडी आ जाएगा, उनका नाम जो है वो भी आ जाएगा। यहाँ पे आपको ज्वाइन मीटिंग पे क्लिक कर देना है। बस ज्वाइन मीटिंग में क्लिक करते ही, ठीक है, वो इंटरफेस आपको ओपन हो जाएगा। अभी मीटिंग का पासवर्ड मांग रहा है, क्योंकि अभी जो हमारा होस्ट है उन्होंने उनका मीटिंग को सिक्योर करके रखा है ताकि कोई दूसरे बंदे नहीं घुस सके, ठीक है। तो इसके लिए आपको पासवर्ड भी देना चाहिए। पासवर्ड आप या तो आप अपने होस्ट से पासवर्ड पूछ लीजिए, अगर पासवर्ड या फिर जब भी उन्होंने आपको इनवाइट किए होंगे, ठीक है, उसी टाइम आपको पासवर्ड भेजे होंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं उन्होंने जब इनवाइट किया हुआ था तो व्हाट्सएप पे उन्होंने तो मुझे इनवाइट किया था। तो यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे मैं देख रहा हूँ नीचे उनका पासवर्ड लिखा है वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। तो अभी यहाँ पे मीटिंग का जो पासवर्ड है यहाँ पे डाल देते हैं one two three four five. डालने के बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद ये जो मीटिंग है ये डायरेक्ट आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। वो जब आपको अप्रूव करेंगे तो आपका मीटिंग ज्वाइन हो सकता है। मीटिंग ज्वाइन होने के बाद ज्वाइन होने के बाद जो भी सेटिंग है, ठीक है, वो आप हम आपको ज्वाइन होने के बाद बताएंगे। तो जैसे कि उन्होंने अभी हमें अप्रूव कर चुके हैं, तो अभी हम मीटिंग में हैं। तो मीटिंग ज्वाइन करने से पहले आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है। पहले आपको ये जो मैं आरो वाला सिंबल दिया हूँ इसको चेक कीजिए, ठीक है। इसमें पूरा सेटिंग है। पहले आपको क्या करना है, इस पर सबसे नीचे जो ऑप्शन है कॉल ओवर इंटरनेट, ठीक है, इसको आपको क्लिक करना है। अगर इसको आप क्लिक नहीं करेंगे, मीटिंग में जो भी बातचीत होता रहता है वो आपको सुनाई नहीं देगा, ठीक है। तो पहले आपको इसको क्लिक करना है, इसको क्लिक करके आप उसको सुन सकते हैं। उसके बाद जो सेकंड सेटिंग है वो बता रहा हूँ, वो आपको यहाँ पे जो ऑप्शन है वीडियो का, ठीक है, वीडियो मोड अगर आप, मैंने तो ऑफ किया हुआ है, आ, क्योंकि मैंने ऑफ किया हुआ है, वो जो होस्ट है या फिर जितने भी पार्टिसिपेंट है वो अभी मुझे नहीं देख सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो मोड मैंने ऑफ कर दिया है। तो अगर आप चाहते हैं आपको आपके जो मीटिंग में जो मेंबर है वो आपको देख सकें, तो आपको आप एक काम करेंगे, एक अच्छा गेटअप लेकर कैमरे के सामने बैठे बैठे रहेंगे, तो वो जो हो मतलब जो भी पार्टिसिपेंट होस्ट है वो सारे लोग आपको देख सकते हैं। तो इसको क्लिक करने से उसके बाद यहाँ पे आपको पार्टिसिपेंट पे जाना है। पार्टिसिपेंट पे जाएंगे तो आपको क्या करना है, वहाँ पे पार्टिसिपेंट में क्लिक करेंगे, जो भी जितने भी लोग मीटिंग में पार्टिसिपेट किए हुए हैं वो उनको आप दे सकते हैं। जैसे भी कि मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे जो भी जितने सारे लोग पार्टिसिपेंट है यहाँ पे उनका डिटेल्स नेम शो कर रहा है, ठीक है। आ, उसके बाद आपको यहाँ पे जो मोर ऑप्शन है वहाँ पे क्लिक करना है। वहाँ पे क्लिक करने से आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन है वो है डिस्कनेक्ट ऑडियो। अगर उस पर आप क्लिक कर देंगे तो आप कुछ सुन नहीं पाएंगे, तो ये इसको आप कभी भी क्लिक मत कीजिए। उसके बाद जो सेकंड ऑप्शन है चैट, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो जितने भी पार्टिसिपेंट हैं उन, उनके साथ आप चैटिंग कर सकते हैं, चैटिंग कर सकते हैं। उसके बाद थर्ड पे जाते हैं रेज हैंड। अगर अगर आपको कुछ भी सवाल पूछना है तो यहाँ पे जो रेज हैंड ऑप्शन है उसको बस क्लिक कर देना है। क्लिक करने से एक हैंड वाला ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। जैसे जो होस्ट है उनको पता चल जाएगा कि आप आपको कुछ सवाल पूछना है। उसके बाद जो ऑप्शन है हाइड नॉन वीडियो पार्टिसिपेंट, इसको अगर आप क्लिक करेंगे, ठीक है, जो भी वीडियो मतलब वीडियो मोड ऑन नहीं किए हैं, ठीक है, उनको आप नहीं मतलब उनका डिटेल्स यहाँ पे शो नहीं करेगा। उसके बाद मैंने जैसे कि बताया था आपको कुछ सवाल पूछना है तो रेज हैंड मोड ऑन कर देंगे तो यहाँ पे आपका जो हैंड वाला सिंबल आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे थ्री डॉट सबसे नीचे थ्री डॉट देखा हो देखता होगा, वहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे, सबसे जो पहला डॉट है वहाँ पे क्लिक करने से आपको क्या आएगा, ये वाला इंटरफेस आ जाएगा टैप टू स्पीक, ठीक है। अगर आपको कुछ पूछना है, ठीक है, मीटिंग के टाइम अगर आपको कुछ भी पूछना है तो इसको आप क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपका जो अनम्यूट हो जाएगा स्पीक माइक जो है, ठीक है, आप कुछ भी पूछ सकते हैं। उसके बाद जो ऑप्शन है थर्ड वाला, अगर आप थर्ड वाला पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आपको जो भी पार्टिसिपेट लोग किए होंगे, ठीक है, उनका फ़ोटोज़ या फिर उनका वीडियोस, उनका फेस आप देख सकते हैं। उसके बाद सबसे लास्ट जो सेटिंग है, अगर आप मीटिंग के बीच कुछ भी इमरजेंसी आ गया, अगर आप मीटिंग छोड़ के जाना चाहते हैं, यहाँ पे जो लीव ऑप्शन है वहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। क्लिक करने से आप मीटिंग छोड़कर जा सकते हैं। वैसे मीटिंग हमारा जो Zoom meeting है उनका कुछ टाइम लिमिट रहता है, उसी के अंदर आ, मीटिंग अगर ओवर हो जाएगा तो आपको लीव करने की कोई ज़रूरत नहीं, ऑटोमेटिक मीटिंग जो होस्ट है वो ऑटोमेटिक मीटिंग क्लोज कर देंगे। तो आज का जो सेटिंग है जूम के बारे में था वो इतना ही था। तो थैंक यू.